हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज की recipe जो है वो बहुत ही स्पेशल है। इसको आप दाल भी कह सकते हैं और इसको आप सब्जी भी कह सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे sahjan wali arhar kidal. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए sajhan. sajhan को हम लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेंगे और इसके बाद इसको हम छील लेंगे। इसके बाद हम लेंगे arhar dal जो पहले से भिगोई हुई है। इसे हम लगभग दो घंटा पहले भिगो लेंगे। और इसके साथ ही हमें चाहिए कुछ मसाले जो एकदम बेसिक मसाला है, जैसे बारीक कटा हुआ प्याज, दरदरा कूटा हुआ अदरक, लहसुन, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर, तेज़पत्ता और पाँच फोड़न। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम एक कुकर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे arhar dal जो पानी में हम भिगोए थे उसको भी इसमें डाल देंगे। और इसके बाद इसमें हम एक्स्ट्रा पानी भी डालेंगे। तो पानी अपने हिसाब से डालना है जितनी आप दाल ले रहे हैं। और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और फिर इसमें हम डाल देंगे हल्दी। अब नमक हल्दी डालकर दाल को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और इसे हम चार से पाँच सीटी लगाएंगे। इसके बाद इसको हम तुरंत नहीं खोलेंगे, हम ढक्कन के अपने आप खुलने का वेट करेंगे। तो जब तक दाल पकती है चलिए हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा सरसों का तेल और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे sajhan. sajhan को हमें अच्छे से भूनना है तो यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। ध्यान रहे नमक हम पहले भी दाल में डाले हैं तो इसलिए नमक को थोड़ा ही डालेंगे। और नमक डालकर sajhan को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना होने लगे, यानी जब ये हल्का हल्का सा गोल्डन होने लगे तो इसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। sajhan फ्राई कर लेने के बाद कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल बचता है तो उसमें हम डाल देंगे पाँच फोड़न और तेज़पत्ता। जब फोड़न अच्छे से ब्राउन हो जाए तो इसके बाद इसमें हम डाल देंगे दरदरा कूटा हुआ लहसुन और साथ ही साथ यहाँ पर हम डाल देंगे दरदरा कूटा हुआ अदरक। अब इनको हल्का सा भून लेंगे लगभग दस सेकंड के जितना और इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे प्याज और साथ ही साथ यहाँ पर हम डाल देंगे हरी मिर्च। अब इन सबको हमें अच्छे से भूनना है।
तो जब तक ये भुनता है, चलिए हम दाल चेक कर लेते हैं। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दाल जो है वो बहुत ही अच्छे से पक गई है। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है। हमें बिल्कुल ऐसी ही दाल की ज़रूरत है। इसके बाद प्याज जब गुलाबी हो जाए तो यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर और यहाँ पर हम डाल देंगे नमक। ध्यान रहे, नमक को हम पहले भी डाले हैं तो इसलिए हमें ध्यान में रखना है, हम थोड़ा ही नमक डालेंगे और नमक डालकर टमाटर को हम तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर जो है वो एकदम अच्छे से गल नहीं जाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर बहुत ही अच्छे से गल गए हैं तो फिर यहाँ पर हम डाल देंगे सहजन और सहजन डालकर इसको भी हम एक मिनट तक मसाले के साथ भून लेंगे। और जब सहजन भून जाए तो इसके बाद इसमें हम मिला देंगे arhar की दाल। इसको डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। और अगर आपको लगे कि आपकी जो दाल है वो थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो फिर यहाँ पर आप थोड़ा सा गर्म पानी मिला सकते हैं। और इसके बाद इसको हम ढक देंगे और ढककर इसको दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। और हमारी जो दाल है वो बनकर पूरी तरह से तैयार हो गई है। सहजन जो है वो भी बहुत ही अच्छे से पक गए हैं, एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इस दाल को अगर आप चावल के साथ खाते हैं तो इसके लिए आपको अलग से कोई सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं होती है। ये दाल ऐसे ही चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगती है और साथ ही साथ ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है क्योंकि इसमें arhar की दाल है, सहजन है, तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो आप भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe. Thank you.